नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए सीबीएसई बोर्ड class 10 विषय हिंदी कोर्स आज क्षितिज भाग दो काव्यखंड प्रीवियस पेपर 2010 से 2016 तक पाठ आत्मकथ्य जयशंकर प्रसाद। फिर आगे सीबीएसई बोर्ड, जो आपका ये सीबीएसई बोर्ड परीक्षा की कक्षा दसवीं हिंदी कोर्स ए पाठ आत्मकथ्य जयशंकर प्रसाद से 2010 से 2016 तक महत्वपूर्ण प्रश्न और उनके उत्तर। देखो, कहने का मतलब यह है कि तो पाठ जो आपका है आत्मकथ्य, जिसके कवि कौन है? जयशंकर प्रसाद। इस पाठ से संबंधित 2010 से लेकर 2016 तक जो बोर्ड परीक्षा में प्रश्न पूछे गए हैं, हम आज उन्हीं प्रश्न और उनके उत्तर को कवर करने वाले हैं, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। देखो, इससे छात्रों को लाभ क्या होगा? लाभ ये होगा कि इन प्रश्नों को देखकर उन्हें ये अनुमान हो जाएगा, आभास हो जाएगा कि परीक्षा में प्रश्न किस स्तर के पूछे जाते हैं। अगर इनका आपने अभ्यास कर लिया तो निश्चित रूप से आप लाभान्वित होंगे और पाठ से संबंधित प्रश्नों की जो तरीके वो होते हैं कैटेगरी, उनका स्तर आप आसानी से समझ पाएंगे कि इस तरह से पूछे जाते हैं। तो चलो फिर शुरू करते हैं। अब आते हैं प्रश्न उत्तर पर। तो पहला हमारा जो प्रश्न रहेगा 2010 का रहेगा। तो चलो 2010 में प्रश्न कौन से पूछे गए थे, तो देखो ये प्रश्न नंबर पहला है। तो पहला दिया हुआ है कि आत्मकथ्य कविता में कवि द्वारा प्रस्तुत सुखद स्वप्न को अपने शब्दों में लिखिए। एक बार फिर समझ लो, आत्मकथ्य कविता में कवि द्वारा प्रस्तुत सुखद स्वप्न को अपने शब्दों में लिखना है। तो ये प्रश्न पूछा गया था। अब इसका संभावित उत्तर हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो उत्तर, आत्मकथ्य कविता में कवि ने उन सुखद क्षणों का चित्रण किया है जब सपने में उसकी नायिका से उसका मिलन हुआ था। लाल गालों से सुशोभित उसकी प्रेमिका उसके जीवन में प्रेम बिखेर रही थी। कवि सुख से गले लगाए हुए मन में इच्छा लिए हुए रह गया, उसे अपनी प्रेमिका के का साथ नहीं मिल पाया। उससे मिलने वाले सुख से वह क्या हो गया, वंचित रह गया हो गया। यह अनुभूति उसे सुख का आभास कराकर वह मुस्कान बिखेर कर पीछे हट गया। तो देखो, इसको इस तरह से समझ लो, कवि ये कहता है कि एक ऐसा भी समय था जब वह अपनी नायिका से मिलता था, लेकिन यह और नायिका भी कैसी थी, बहुत ही सुंदर थी, उसके गाल कैसे थे, लाल थे, लेकिन उसके साथ उसका ज़्यादा समय नहीं रह पाया, शायद वो इस दुनिया से छोड़कर चली गई। तो उसके जीवन में फिर से क्या हो गया, वो मुस्कान तो बिखेर कर चली गई लेकिन दुख भी दे गई। अब आता है प्रश्न सत्र 2011। तो 2010 में सिर्फ एक ही प्रश्न पूछा गया, तो 2011 में जिसको हमने प्रश्न नंबर दो दिया है। तो अब इसमें प्रश्न किस प्रकार से पूछा गया था, आत्मकथ्य सुनने के संदर्भ में अभी समय भी नहीं, कवि ऐसा क्यों कहता है।
तो इसका उत्तर हम इस प्रकार से लिखने का प्रयास करेंगे। उत्तर, आत्मकथ्य सुनने के संदर्भ में अभी समय भी नहीं है। कवि ने ऐसा कई कारणों से कहा। सर्वप्रथम उसे ऐसा लगता है कि अभी तक उसे कोई ऐसी विशिष्ट उपलब्धि प्राप्त नहीं हुई है कि जिससे वह दूसरों का प्रेरणा स्रोत बन सके। फिर आगे लिखेंगे, दूसरा, अभी वह अपने जीवन की उस अवस्था में नहीं पहुंचा जहां पहुंचकर वह अपने विगत जीवन का लंबा परिचय दे सके। इसके अतिरिक्त कवि ने अपने जीवन के कम समय में ही इतने दुख सहे कि वह उन बीते क्षणों का उल्लेख कर फिर से उस पीड़ा का सामना करने को तैयार नहीं है। तो देखो, इसको एक बार हम और समझ लेते हैं। प्रश्न पूछा, आत्मकथ्य सुनने के संदर्भ में अभी समय भी नहीं है, कवि ने ऐसा क्यों कहा? नहीं, सुनने नहीं होगा, यहाँ पर होगा सुनाने होगा, सुनाने के संदर्भ में। ठीक, तो वो कहता है कि मैं अभी इसलिए सुनाने के लिए तैयार नहीं हूँ क्योंकि मैंने अपने जीवन में ऐसा कोई भी उपलब्धि प्राप्त नहीं की है जो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर सकूं और वो आपके लिए प्रेरणा बन सके। तो उसके उन्होंने कई कारण भी बता दिए हैं। अब आता है प्रश्न नंबर तीसरा जो 2012 में पूछा गया था। तो प्रश्न इस प्रकार है, कवि प्रसाद ने अपनी आत्मकथा के लिए भोली विशेषण का प्रयोग क्यों किया है? तो उत्तर इसका इस प्रकार से रहने वाला है। उत्तर होगा इसका, कवि प्रसाद ने अपनी आत्मकथा के लिए भोली विशेषण का प्रयोग इसलिए किया है क्योंकि उनकी आत्मकथा बहुत ही सरल साधारण कथा है, जिसे सुनकर कुछ भी प्रेरणा मिलने वाली नहीं है। उनके छोटे से जीवन की यह सरल सामान्य कथा है। तो फिर आगे लिखते हुए, इसमें कुछ ऐसी विशिष्टता यानी कोई विशेषता नहीं है जो किसी को रास्ता दिखा सके यानी मार्गदर्शन कर सके। अब आता है प्रश्न नंबर चार जो इसी वर्ष पूछा गया था। तो चार प्रश्न इस प्रकार से है, कवि अपनी आत्मकथा क्यों नहीं कहना चाहता है? तो देखो, वही प्रश्न बार बार उन्होंने अलग अलग सत्रों में घुमा घुमा कर क्या करें, पूछे। ठीक है, तो अब आप इसका उत्तर कैसे लिखेंगे? लिखेंगे कि कवि अपनी आत्मकथा इसलिए नहीं कहना चाहता है क्योंकि उसे लगता है कि उसके जीवन की ऐसी कोई उपलब्धि नहीं है जिसकी सराहना या प्रशंसा की जाए। फिर आगे कहते हुए, उसका जीवन तो पीड़ा और अभावों से भरा है। वह अपने जीवन की कमियों व दुर्बलताओं को भी अपनी अभिव्यक्ति का माध्यम नहीं बनाना चाहता है। देखो, आपको प्रश्न तो बहुत घुमा घुमा कर पूछे जाते हैं, लेकिन उत्तर उसके वही होंगे जो आपने पढ़े हैं, ये ध्यान रखना। अब आता है फिर 2013। तो 2013 इस सत्र में लघु उत्तरात्मक प्रश्न नहीं पूछे गए। कुल मिलाकर इसमें इस सत्र में दो हजार दो हजार तेरह में दो नंबर के प्रश्न किसी प्रकार से नहीं पूछे गए थे। तो फिर आते हैं 2014 में। तो 2014 में प्रश्न पूछा गया था, कवि प्रसाद ने चांदनी रात की गाथा को उज्जवल क्यों कहा है? कवि प्रसाद ने चांदनी रात को की गाथा को उज्जवल क्यों कहा है? तो चलो देख लेते हैं क्यों कहा है। तो उत्तर, आप भी उत्तर सोचिएगा कि इन प्रश्नों के उत्तर क्या हो सकते हैं। तो कवि ने चांदनी रात की गाथा को उज्जवल इसलिए कहा है क्योंकि वे कवि के निजी प्रेम के मधुर एवं अंतरंग क्षण हैं जो कवि ने अपनी प्रेमिका के साथ व्यतीत किए थे। ठीक है, फिर आगे, चांदनी रातों में बिताए गए हुए सुखद सुखदायक क्षण किसी उज्जवल गाथा की तरह पवित्र हैं। यह कवि के प्रेम की नितांत निजी संपत्ति है। अब आगे दो लाइनें और बची, और वह इन क्षणों को किसी के साथ बांटना नहीं चाहता। देखो कवि ये कहता कि मैं उसने चांदनी यानी जिस समय रात में चंद्रमा निकलती है उस समय वह अपनी नायिका प्रेयसी या पत्नी के साथ बैठकर कुछ क्षण उन्होंने उसके साथ बिताए थे। अब वो नहीं चाहते हैं कि उनके ये जो निजी क्षण है वो किसी के सामने प्रस्तुत कर सकें। अब आगे अगला प्रश्न नंबर आता है आठ। तो प्रश्न नंबर आठ इस प्रकार से रहेगा। पहले इसको मैं हटा दूं फिर आते हैं। तो ये रहेगा आपका आठ। ठीक है, तो आठ में क्या पूछा है इन्होंने, स्मृति को पाथेय बनाने से कवि प्रसाद का क्या आशय है? तो उत्तर, स्मृति को पाथेय बनाने से कवि का आशय जीवन मार्ग के सहारे से है। कवि ने अब आगे फिर वो लिखें, कहते हैं कवि ने सुख को सुख का जो स्वप्न देखा था वह उसे जीवन में कभी प्राप्त नहीं हुआ, इसलिए वह स्वयं को थके हुए पथिक यानी राहगीर की भांति मानता है। जिस तरह पाथेय यात्रा में यात्री को सहारा देता है, उसे आगे बढ़ने की शक्ति देता है, उसी तरह स्वप्न में देखे गए सुख की स्मृति भी कवि को जीवन का कवि को जीवन मार्ग में आगे बढ़ने की क्षमता देती है। वो कहते, देखो अब प्रश्न को ठीक से एक बार और हम समझा देते हैं। का स्मृति को पाथेय बनाने से कवि प्रसाद का क्या आशय? वो कहते उन्होंने अब पाथेय मतलब रायगीर जो चलता है, उनका ये कहना है कि उनके उन्होंने अपनी पत्नी के साथ कुछ छड़े समय बिताए, लेकिन वह समय से पहले चली गई। अब उन्हें पूरा जीवन क्या करना, अकेले ही काटना है। तो कहते मैं अपना आगे का जीवन अपनी जो पत्नी के साथ हमने कुछ समय बिताए थे उसी के सहारे, उन्हीं यादों के सहारे हम अपना पूरा जीवन मार्ग क्या करेंगे, तय कर लेंगे। अब आता है प्रश्न नंबर नौ।
तो नौ कुछ इस प्रकार से है, दिया है कि कवि को ऐसा क्यों लगता है कि उसकी आत्मकथा को पढ़कर किसी को सुख की अनुभूति नहीं होगी। वो स्वयं कहते हैं कि उनके आत्मकथा पढ़कर किसी को सुख की अनुभूति नहीं हुई। तो उत्तर दिया है, कवि का जीवन दुख एवं अभावों से भरा रहा है। जीवन की यात्रा में वह दुखों का सामना करता रहा है। अब उसके दुख एवं व्यथाएं थक कर मौन हो गई हैं। आत्मकथा लिखकर वह पुनः जीवित नहीं करना चाहता है, इसलिए उसे लगता है कि अगर उसने अपनी आत्मकथा लिख भी दी तो, तो क्या होगा, उसको पढ़कर किसी को सुख की अनुभूति प्राप्त नहीं होगी। तो ये हो गया उत्तर 2014 का। अब आता है 2015। तो 2015 में इस सत्र में किसी प्रकार का लघु उत्तरात्मक प्रश्न नहीं पूछे गए थे, यानी इसमें लघु उत्तरात्मक जो दो नंबर के आते वो नहीं पूछे गए थे। फिर आते हैं हम 2016 में। तो 2016 में प्रश्न पूछे गए थे, तो इसमें प्रश्न नंबर नहीं डला है, ठीक है। तो ये आत्मकथ्य या अपनी बात कहने से प्राय विद्वान लोग किस कारण बचना चाहते हैं? प्रसाद, क्या प्रसाद कभी भी इसी कारण टाल देते हैं? अब देखो कितना अच्छा प्रश्न दिया, एक बार और समझ लो, ये थोड़ा टफ प्रश्न है जो बच्चों को समझ में आना चाहिए। उन्होंने कहा कि आत्मकथा या अपनी बात कहने से प्राय विद्वान लोग किस कारण बचना चाहते हैं, ठीक, एक तो ये प्रश्न हो गया। दूसरा, क्या प्रसाद कभी भी इसी कारण टाल देते हैं? एक बार ध्यान रखना आप लोग कि जो परीक्षा में दो नंबर का प्रश्न आता है वो सिर्फ ये नहीं कि आपने लिख दिया उसी में दो नंबर मिल जाते हैं। अब इसमें दो प्रश्न पूछे गए हैं, एक तो ये आत्मकथा, आत्मकथ्य या अपनी बात कहने से प्राय विद्वान लोग किस कारण बचना चाहते हैं, एक नंबर का ये रहेगा। क्या प्रसाद कभी भी इस कारण टाल देते थे, तो एक नंबर का ये, जब बोर्ड में कॉपी चेक होती तो नंबर इसी तरह से दिए जाते हैं, आ, एक नंबर उसका हो गया, एक नंबर इसका, या फिर उसके डेढ़ नंबर या इसके आधे नंबर। अगर आपने ऊपर वाले का आंसर लिखा तो आपको पूरे अंक नहीं मिलेंगे जब तक दोनों के अलग अलग उत्तर उसी पेज में नहीं दोगे। अलग अलग का मतलब पैराग्राफ छोड़ दो या कंटिन्यू भी कर दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब इसका उत्तर हम कैसे लिखेंगे, तो ये थोड़ा सोचने समझने चिंतन करने वाला प्रश्न है। तो उत्तर इस प्रकार रहेगा, प्राय विद्वान लोग अपनी निजी अनुभूतियों को सार्वजनिक नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। निजी अनुभूतियों की गोपनीयता को बनाए रखने के लिए वे आत्मकथा लिखने से बचना चाहते हैं। किन की बात कर रहे हैं? विद्वान लोगों की, ठीक। उस वो नहीं चाहते कि उनकी जो निजी चीजें हैं या निजी जो अनुभव वो लोगों के साथ शेयर करें, वो उनको गोपनीय ही रखना चाहते हैं। फिर अब ये तो हो गया विद्वान लोगों के संबंध में, तो कभी अब आता प्रसाद के संबंध, तो कभी प्रसाद जी भी इस कारण आत्मकथा लिखने के प्रश्न को टाल देते हैं, क्योंकि अगर आत्मकथा लेखन में ईमानदारी बरती गई तो कवि या लेखक की अनेक निजी बातें सार्वजनिक हो जाएंगी। यदि आत्मकथ कथा ईमानदारी से नहीं लिखी गई तो यह लेखन के साथ अन्याय होगा। देखो ए, अब ये समझ लो, विद्वान लोग अपनी आत्मकथा क्यों नहीं लिखते हैं या नहीं बताते हैं? क्योंकि वो नहीं चाहते कि जो उनकी निजी बातें, जो गोपनीय बातें वो लोगों को सामने आ सकें। ठीक उसी प्रकार जयशंकर प्रसाद भी कहते हैं कि मैं भी नहीं चाहता हूं कि मेरी जो निजी बातें हैं, जो मैंने अपने क्षण को अपनी प्रेमिका के साथ बिताए हैं, मैं लोगों के साथ शेयर नहीं करना चाहता हूं। अब वो कहते हैं अगर मैं झूठ लिखूंगा तो भी अच्छा नहीं है, अगर मैं सच लिखूंगा तो उसमें बहुत सारी चीजें साथ सामने खुलकर आ जाएंगी, इसलिए इससे अच्छा तरीका कि मैं आत्मकथा लिखूंगा ही नहीं। अब आता है अगला प्रश्न, तो 2016 का ये दूसरा प्रश्न है। प्रसाद जी जीवन को कैसा कितना बड़ा मानते हैं तथा उसके अनुपात में उस जीवन की कथाएं कैसी हैं, स्पष्ट कीजिए। फिर से समझ लो, प्रसाद जी जीवन को कैसा और कितना बड़ा मानते हैं, उसके अनुपात में उस जीवन की कथाएं कैसी हैं, स्पष्ट करो। तो बहुत ही आपको प्रश्न कठिन लग रहा होगा, तो इसका उत्तर इस प्रकार से हम लिखेंगे। प्रसाद जी जीवन को अत्यंत उदात्त व्यापक मानते हैं। वे जीवन को एक व्यापक फलक का मानते हैं। वे इसमें अनंत सुख दुख के क्षणों को शामिल करते हैं। फिर आगे, इसमें भिन्नताओं के अवसर बहुत अधिक मिलते हैं, लेकिन यह दुर्भाग्य कि प्रसाद जी का जीवन अधिक विस्तृत एवं तरह तरह की रंगीनियों को समेटे हुए नहीं है। वे अपने जीवन को रिक्त यानी खाली गागर मानते हैं, जिसमें सुख एवं रस की एक भी बूंद नहीं थी। वे अपने जीवन को रोमांच क्षणों का अभाव महसूस करते हैं, जो जीवन का महत्वपूर्ण अंग होना चाहिए था। प्रसाद जी का मानना है कि जीवन के विस्तृत फलक के अनुपात में उनके जीवन में उनके जीवन की कथाएं अत्यंत नगण्य हैं और जो हैं वो अत्यंत नीरस एवं निरर्थक हैं। तो ये उत्तर थोड़ा कठिन है, इसलिए इस प्रश्न और उत्तर को आप एक से दो बार पढ़ के समझ लेना। जिसकी मीनिंग कठिन लगती हो तो आप हमसे पूछ लेना। नीरस का जैसे दिया अर्थ होता है, रस माने आनंद होता और नीरस माने जिसके जीवन में आनंद ना हो। निरर्थक का अर्थ होता है ए, बेकार। नगड़ का अर्थ होता है किसी काम के नहीं। तो इस तरह से अगर जो शब्द हैं वो पूछ सकते हो। ठीक है, थोड़ा कठिन है, मैं भी ये मानता हूँ। बोर्ड भी कभी-कभी ऐसे प्रश्न पूछ देता है कि छात्र उसमें सोचने पर मजबूर हो जाता है। फिर अगला प्रश्न 2016 में ये आया था, कवि किस बात को विडंबना मानते हैं, इससे उनके किन गुणों का आभास मिलता है, आत्मकथ कविता के आधार पर लिखिए। बस इसमें तो ये बोला कवि किस बात को विडंबना मानते हैं, ये ज्यादा कठिन नहीं है, तो बहुत सरल है, आप समझ लो।
उत्तर, कवि आत्मकथ्य लिखने को ही विडंबना मानते हैं, यानी वो कहते हैं आत्मकथा लिखना ही विडंबना है, क्योंकि ईमानदारी से आत्मकथ्य लिखने का अर्थ है कि दूसरे लोगों के छल कपटपूर्ण व्यवहार का पर्दाफाश करना। कहते हैं अगर ईमानदारी से हम आत्मकथा लिखेंगे तो उसमें दूसरों के द्वारा जो छल कपट किया गया है उसका भी पर्दाफाश हो जाएगा। इसमें ना तो कवि का हित है और ना दूसरों का हित है। सच्चाई एवं ईमानदार से अपने जीवन का सार लिखने से उन सभी व्यक्तियों की कलई खुल जाएगी जिन्होंने छल कपट एवं विश्वासघात से कवि के जीवन का गागर खाली कर दिया है। और साथ ही दुनिया कवि के भोलेपन, निष्कपट व्यवहार तथा सरल स्वभाव का मजाक भी उड़ाएगी। इससे कवि के अपने कर्तव्य के प्रति ईमानदारी एवं निष्ठा संबंधी गुणों का पता क्या होता है, चलता है। तो ये हो गया आपका प्रश्न नंबर ये सत्र 2016 का प्रश्न। तो कवि किस बात को विडंबना मानते हैं, ये हो गया। ठीक है, तो अब यहाँ पर आपका हो गया उत्तर समाप्त। अब आपको लगेगा कि 2017, 18, 19 ये भी प्रश्न आप हमें भेज दीजिएगा, तो मैं आपको बता दूं कि 2016 के बाद ये पाठ आपके कोर्स से हटा दिया गया था, फिर उसको 2022-23 के जो हमारा ये सत्र है उसमें जोड़ा गया है फिर से पुनः। तो आपको 2016 तक ही प्रश्न उत्तर मिलेंगे। और मैंने इस पाठ से संबंधित समरी भी तैयार करके अपलोड करके रखी, प्रश्न उत्तर भी दिए हुए हैं और इसके एमसीक्यूज भी दिए हैं, तो उन सबकी लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। वहां जाकर इस पार्ट को पूरी तरह से अलग-अलग वीडियो वॉच करके आप ठीक से समझ सकते हैं। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा। तो फिर आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।